नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे नालको शेयर के बारे में, नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे जो है निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में जो आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेगा, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपको क्लियर करके देंगे। इस शेयर के जो है फंडामेंटल जो है वो क्या इंडिकेट करें, चार्ट सेटअप जो है वो क्या इंडिकेट करें, टेक्निकल लेवल जो है वो क्या इंडिकेट करें, सारा ए टू जेड क्लियर करके देंगे। और जो इस शेयर में नेक्स्ट टारगेट क्या बनेंगे वो भी क्लियर कर देंगे। तो गाइज़, अगर आप इस शेयर में निवेशक है, निवेश करने की सोच रहे तो वीडियो जो है गाइज़ एंड तक ज़रूर देखेगा। तो गाइज़, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे नालको शेयर के बारे में, इस शेयर के फंडामेंटल जो है वो क्या इंडिकेट करें, चार्ट सेटअप जो है वो क्या इंडिकेट करें, और जो है यहाँ पे क्या मोमेंटम बन रहा है और फाइनेंशियल्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं पिछले पाँच दिनों में जो था इसमें एक काफ़ी बड़ा करेक्शन हमें देखने को मिला, तकरीबन सात एक परसेंट का करेक्शन जो हमें स्टॉक में देखने को मिला था, क्योंकि एक काफ़ी लंबा स्ट्रेच जो स्ट्रेच जो था निचले लेवल से हमें शेयर में देखने को मिला, जिसकी वजह से एक हमें इसमें गिरावट देखने को मिली। स्टॉक ऊपर से थोड़ा हल्का होता हुआ हमें दिखा और थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिली, जिसकी वजह से स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिली। लेकिन अभी मैं भी आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, नालको शेयर में आप लोग जो है बेफिक्र होकर पोजीशंस बनाइए, कोई भी कमी आपको जो है नालको में देखने को नहीं मिलेगी। कंपनी फंडामेंटली भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और कंपनी जो है वैल्यूएशन के हिसाब से भी आपको काफ़ी अच्छे प्राइस में मिल रही है। कंपनी की पी रेशो काफ़ी बढ़िया है, कंपनी का जो सेटअप है वो काफ़ी बढ़िया है। तो मैं आपको अभी भी यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, आप लोग जो है बेफिक्र के नालको में पोजीशंस बनाइए। कंपनी के फाइनेंशियल जो है काफ़ी बढ़िया है, कंपनी का आप देख सकते हैं नेट इनकम, प्रॉफिट मार्जिन वगैरह, ऑपरेटिंग इनकम वगैरह काफ़ी बढ़िया है और कंपनी जो है काफ़ी अच्छी उस पर है वैल्यूएशन पे। तो आप लोग जो है बेफिक्र होकर शेयर में पोजीशंस बनाइए, कोई भी कमी आपको जो है नालको में देखने को नहीं मिलेगी। कंपनी का जो ग्रोथ आउटलुक है वो भी फ्यूचर का काफ़ी बढ़िया है, फंडामेंटल्स भी बढ़िया है और फाइनेंशियल्स भी काफ़ी बढ़िया है। और जो स्लो डाउन आया था एक क्या बोलते हैं मेटल्स में और ख़ासकर एल्यूमिनियम के प्राइसेस में, वो जो है अब ख़त्म हो चुका है और वापस जो है डोमेस्टिक मार्केट में और इंटरनेशनल मार्केट में जो है एल्यूमिनियम के प्राइसेस भी बढ़ रहे हैं और डिमांड भी जो है धीरे धीरे पेस अप हो रही है जो आने वाले टाइम में, जिससे नालको को काफ़ी बेनिफिट होगा। तो गाइस, कंपनी फंडामेंटली और फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग है। तो चलिए अब इसका तो गाइज़ यहाँ पे हम जो है नालको शेयर का चार्ट सेटअप समझेंगे। तो सेटअप आप देखते हैं यहाँ पे क्या बढ़िया बना था और हमने आपको कहा था एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है स्टॉक ने यहाँ पे बेस बना के रखा है और ये बेस जो है स्टॉक नहीं तोड़ेगा और यहीं से जो है शेयर आपको ब्रेकआउट करता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं शेयर ने एक अच्छा खासा ब्रेकआउट किया था और जो पिछले लेवल्स पे जहाँ पे शेयर गिरा था वहीं आके फिर से अटक गया है, फिर से यहीं पे हमें सेलिंग देखने को मिली है।
तो मैं आपको अभी यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, आप लोग जो है नालको में अगर निवेशक है तो बेफिक्र होकर बैठे और थोड़ा long term point of view से बैठे। 200 के टारगेट तो गाइज इस शेयर में कहीं नहीं गए। 200 के टारगेट आपको नालको में बड़े आराम से देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे 200 के लेवल जो है आपको बड़े आराम से देखने को मिल जाएंगे, लेकिन शॉर्ट टर्म में यहाँ पे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग और एक सेलिंग आपको जो है देखने को मिल सकती है, क्योंकि stock काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका था, एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग रैली आई थी, तो यहाँ पे stock थोड़ा वीक होता दिखेगा, लेकिन यहाँ पे शेयर जैसे ही संभलेगा फिर एक रैली बनेगा और 200 के टारगेट कहीं भी नहीं गए। तो गाइस अभी भी मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, कंपनी फंडामेंटली भी स्ट्रॉन्ग है, फाइनेंशियली भी स्ट्रॉन्ग है, चार्ट सेटअप भी काफ़ी बढ़िया है और ग्रोथ आउटलुक भी काफ़ी पॉजिटिव है। तो नालको में आप जो है 200 के टारगेट के लिए पोजीशंस बनाइए, कोई भी कमी आपको जो है नालको में देखने को नहीं मिलेगी। 200 के टारगेट आपको यहाँ पे बड़े आराम से जो है देखने को मिल जाएंगे। तो गाइस 200 के लिए यहाँ पे आप बाइंग करके चलिए। तो गाइस ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।